नमस्कार दोस्तों, Defence Detective पर आप सभी का स्वागत है और एक बार फिर से आरज़ू जी जो हैं वो मेरे चैनल पर आई हैं। आज हम उनसे बात करने वाले हैं कि भाई शहबाज शरीफ साहब आखिरकार भारत से बातचीत करना क्यों चाहते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका आरज़ू जी।
बहुत शुक्रिया कि आपने इनवाइट किया। Thank you so much.
Arzoo ji, Shehbaz Sharif साहब का बयान तो आपने सुना ही होगा, तो आप मुझे बताइए पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव से कि आखिर ऐसी क्या मजबूरी आ गई है, मैं कहूं कि भाई शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि जी भारत से मुझे बातचीत करनी है।
सबसे पहले तो आ, ये है कि जो भी प्राइम मिनिस्टर आता है पाकिस्तान में और जब जाने लगते हैं तो जाते-जाते अचानक से उनको ख्याल आता है कि भारत के साथ बात करनी चाहिए, भारत के साथ दोस्ती करनी चाहिए। इमरान खान ने भी जब वो जा रहे थे तब उन्होंने ये बात की थी और जाने के बाद भी कई बार उन्होंने भारत की तारीफ की। यही काम जो है वो शहबाज शरीफ साहब भी कर रहे हैं कि जब उनकी गवर्नमेंट जब तक रही उस वक्त तो उन्होंने कोई बात की नहीं, और अब जब चार दिन पाँच दिन रह गए हैं कि उनकी जो आप जानते हैं कि हुकूमत जो है ख़त्म होने वाली है, तो जाते जाते उन्होंने एक वैसे ही जैसे हमारे कहते हैं ना शोशा छोड़ दिया कि जी भारत से जो है वो बातचीत होनी चाहिए और जंग नहीं की जा सकती, और इस किस्म की उन्होंने बात की। लेकिन ये मेरे ख्याल है कि एजेंसी वाले या एस्टेब्लिशमेंट वाले जो हैं वो शायद इन लोगों को कहते हैं कि जी जाते जाते ज़रा ये भी बोलते जाइए, वरना हमारे यहाँ तो जो प्राइम मिनिस्टर्स हैं वो कितने पावरफुल हैं ये आप जानते ही बहुत अच्छी तरह से। तो अगर ये पूरे टाइम बात नहीं करते, और जब भी कोई नई गवर्नमेंट आती है आप ये भी देखें, चाहे वो थोड़े टाइम के लिए ही क्यों ना आई हो, जैसे ही नई गवर्नमेंट आती है आते के साथ ही सबसे पहला स्टेटमेंट जो है वो कश्मीर को लेकर और भारत के खिलाफ और माइनॉरिटीज और 370 और ये सब कुछ बोलते हैं और पूरा टाइम यही करते रहते हैं। इमरान खान भी लोगों को, आपको याद होगा, कभी ह्यूमन चेन चेन बनाते थे, हर फ्राइडे बाहर खड़े होंगे थर्टी मिनट्स के लिए, ट्वेंटी मिनट्स के लिए, और उसके बाद क्या क्या तमाशे वो करते रहे। और जब चले गए तो अचानक उनको लगा कि भारत से तो बात होनी चाहिए। शहबाज शरीफ भी यही कुछ कर रहे हैं और आ, जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ और मुझे बहुत यकीन है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर्स अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकते। इमरान खान के लिए भी कहा जाता था कि वो जा जाकर आर्मी चीफ से मिलते हैं और बात करते हैं। शहबाज शरीफ साहब के लिए तो यहाँ तक मशहूर है कि वो गाड़ी की डिग्गी में जाया करते थे छुप के मिलने के लिए कि किसी को पता ना लगे। उस पर भी सब बड़ा हंसते थे कि गाड़ी की डिग्गी में जाते कैसे थे। तो आ, ये चीज भी आप गूगल कर सकते हैं, आपको कई इस बारे में भी बातें मिल जाएंगी। तो मेरा ख्याल है अपनी मर्जी से नहीं कह रहे, जाते जाते कुछ कहा गया होगा कि कह के निकल जाओ।
अच्छा, आपने बात की है शहबाज शरीफ साहब की, भाई ऐसी बातचीत और आर्मी के साथ, आर्मी चीफ के साथ मीटिंग वोटिंग, आज ही बयान आया है उनका। अ, मैं शायद जियो देख रहा था या डॉन देख रहा था, तो उसमें उन्होंने कहा कि जी I never met army chiefs for personal reasons.
हम्म।
तो ऐसी कोई रीजन तो मुझे नजर नहीं आई जो देश हित में ली गई हो और उसके लिए आपके प्रधानमंत्री ने अ, आर्मी चीफ से मुलाकात की हो। तो ये कैसे मतलब पॉसिबल है ये?
ये तो पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि जाहिर है ये भी कहा जा रहा था कि वो ये भी कोशिश कर रहे थे कि ये गवर्नमेंट कुछ टाइम और रह जाए। इसके लिए भी उन्होंने कोशिश की थी कि, कि इसकी वजह से कि यही मतलब इलेक्शंस तो आगे नहीं होने अभी फौरन, लेकिन केयर टेकर गवर्नमेंट भी ना आए और इसी गवर्नमेंट को कुछ टाइम के लिए और रहने दिया जाए। उसमें भी यही बताया जा रहा था कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो आर्मी चीफ से मिलके और एस्टेब्लिशमेंट से मिलके जो है ये कोशिश कर रहे हैं। तो अगर वो ये कह रहे हैं कि मैं तो कभी मिला ही नहीं और मेरी तो कभी बात ही नहीं हुई, तो मेरा ख्याल है कि ये वो वैसे ही एक कहना चाहिए स्टेटमेंट के तौर पे कह रहे हैं, वरना कोई यहाँ पे पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर हो और वो जाके आर्मी चीफ से ना मिले या आर्मी चीफ को किसी तरीके से अपना मैसेज ना पहुंचाए, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। और ये वाहिद प्राइम मिनिस्टर हैं जिनके लिए ये तक कहा गया, जो मैंने आपसे कहा कि गाड़ी की डिग्गी में जाते थे कि कोई देख ना ले, तो वो हम लोग जो जर्नलिस्ट ग्रुप है हमारा, हम बड़े हंसते थे, हम कहते थे यार गर्मी नहीं लगती इसको, कैसे अच्छा गाड़ी बड़ी होगी या वो, क्योंकि हम जितने जर्नलिस्ट हैं सबकी छोटी छोटी गाड़ी है, तो हम सोच भी नहीं सकते कि हम उसकी डिग्गी में बैठ जाएं, तो हमें बड़ी हैरत होती थी कि ये कैसे चले जाते हैं।
लेकिन जो बातचीत की का न्योता दिया है शहबाज शरीफ साहब ने, और खैर पहली बार तो दिया नहीं है, अल अरबिया के इंटरव्यू में भी दिया था, इसके पहले भी जितने पीएम आए हैं हर बार ये लोग एक तरह से होता है ना कि ये एक फॉर्मेलिटी करनी है कि जी हाँ जी हमें भारत से भी बातचीत करनी है और कश्मीर के साथ साथ और भी मुद्दों से बात करनी है।
हम्म।
लेकिन मुझे लगता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच इकलौता मुद्दा है और कोई मुद्दा नहीं, सिर्फ और सिर्फ कश्मीर। कश्मीर के अलावा भारत और पाकिस्तान के बीच विवाद का कोई और दूसरा मुद्दा नहीं है। लेकिन क्या चाहे पाकिस्तानी आर्मी हो, चाहे पाकिस्तान की सियासत हो, या वहां का जो ग्रुप है, जो पावरफुल पीपल हैं, जो राज करते हैं, जो कंट्रोल करते हैं पाकिस्तान को, क्या उनको नहीं लगता कि अब अगर आपने कश्मीर को लेकर उतनी वैसा ही रुख, अड़ियल रुख दिखाते रहे वो, तो जो नुकसान हुआ है पिछले 75 इयर्स में पाकिस्तान का, और वो नुकसान करते करते जिस कगार पर पाकिस्तान पहुंच गया है, अब उसमें ज्यादा करेंगे तो और ज्यादा बर्बादी होगी।
देखिए, ये चीज़ तो हमेशा से पाकिस्तान में रही है कि जब भी कोई आते हैं तो कश्मीर कश्मीर शुरू कर देते हैं और जाते हुए कोई और तरह की बात करते हैं। लेकिन अगर पाकिस्तान ये ना समझा होता कि ये सब कुछ करने से फ़ायदा कोई नहीं है, ना आप कश्मीर पे बात कर सकते हैं, ना आप India को फोर्स कर सकते हैं, अगर ये चीज़ समझ ना आई होती तो फिर जो पहले आर्मी चीफ रह के जा चुके हैं कमर जावेद बाजवा साहब, तो उन्होंने जनरल साहब ने फिर ये क्यों कहा कि जी 10-20 साल के लिए जो है वो कश्मीर इशू को साइड पे रख दो, पाकिस्तान जो है वो भारत के साथ बात करे, ट्रेड करे और दूसरे मामलात जो है वो सही करे। लेकिन अगर पाकिस्तान की तरफ से कोई भी हो, चाहे कोई प्राइम मिनिस्टर बात करे, चाहे कोई आर्मी चीफ करे, वैसे बहुत बार आपके यहाँ से भी कहा जाता है कि समझ नहीं आती बात किससे करें, तो बात आपको आर्मी चीफ से करनी चाहिए, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने भी फाइनली उधर ही जाके पूछना है कि सर बताइए क्या करना है। तो इसलिए बजाय उनको जो है वो जहमत देने के, जो एक पपिट की तरह के प्राइम मिनिस्टर्स हमारे यहाँ होते हैं, उसके बजाय सीधे सीधे आर्मी चीफ से ही मुलाकात करनी चाहिए। वैसे भी आपने देखा होगा किसी भी कंट्री के प्रेसिडेंट आए, प्राइम मिनिस्टर आए, एम्बेसडर आए, कुछ भी कोई भी लोग आए, वो आके आर्मी चीफ से ज़रूर मुलाकात करते हैं। मैंने नहीं देखा कि किसी और कंट्री में आर्मी चीफ जो है वो इस मतलब ये सारी पोस्ट पे जो है वो मुलाकातें करते हों। तो डेफिनेटली पाकिस्तान में होल्ड आर्मी का है और रहा है, पिछले 76 ईयर से रहा है और अभी भी है। इस वक्त भी आप देख सकते हैं जिस तरह से इमरान खान को इलेक्शन से बाहर रखने की तैयारी हो चुकी है, तो बाकी सब लोग जानते हैं कि कौन इमरान खान को हटा रहा है और क्यों हटाया जा रहा है। लेकिन बहरहाल खान साहब के भी कोई करतूत कुछ खास ठीक नहीं थे और वो थे भी आर्मी प्रोडक्ट, फिर भी उनको साइडलाइन किया जा रहा है। मगर ये ज़रूर है कि अगर अगर कोई पॉलिटिशियन यहाँ से बात करता है या आर्मी चीफ, खैर आर्मी चीफ तो बात नहीं करते India के बारे में, बहुत कम होता है, वो तो आईएसपीआर की एक प्रेस रिलीज आ जाती है। लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर्स करते हैं हमारे यहाँ के, अगर वो कोई रीजन भी दे ना कि हम भारत से बात करना चाहते हैं, क्यों, किस लिए भारत हमसे बात करे, क्या हमने टेररिज्म कंट्रोल कर लिया है, क्या हमने बॉर्डर सिक्योर कर दिए हैं, क्या हमारे यहाँ से ड्रोन नहीं जा रहे हथियार और ड्रग्स लेके, जो अभी रिसेंटली आपने देखा कि वाघा बॉर्डर के करीब एक एक खुद ही गिर गया था चकरा के, लग रहा है उसने खुद ही कुछ खा लिया था ड्रग्स जो लेके जा रहा था <laughs> रास्ते में खुद भी चेक कर लिया शायद ड्रोन ने। तो आ, हमने वो रोक दिया है, हमने हाफिज सईद को सचमुच में जेल में डाल दिया है, हमने कोई और जो टेररिस्ट जिनके नाम लिए जाते हैं उनके ऊपर कोई कार्रवाई की है, या हम कश्मीर जो है उस उसके ऊपर हम बात नहीं करना चाहते, बाकी चीजों पे बात करना चाहते हैं। जो India हमारे ऊपर एलिगेशन लगाता है हम उसके बारे में क्लियर करना चाहते हैं, कुछ काम हमने ऐसा किया जो हम दिखाना चाहते हैं, ठीक है ना, तभी तो कोई बिलीव करेगा ना। आपके सिर्फ जबानी कलामी कहने से कि जी हमने तो टेररिस्ट पकड़ लिए हैं या हम तो खुद विक्टिम है, ये विक्टिम कार्ड अब हमारा चलेगा नहीं। तो उस ये सारी चीजें जब कोई बात करेगा कोई प्राइम मिनिस्टर, तब शायद वो ये रीजन दे सकता है कि इस वजह से हमें भारत से बात करनी, क्योंकि हमने ये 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 चीजें हमने कर ली हैं जो वो लोग कह रहे थे। ये बगैर कोई काम किए, बगैर किसी अचीवमेंट के, बस जी भारत से बात करनी है, किस लिए, तो वो रीजन नहीं बता पा रहे। हमारी हमारी जो गवर्नमेंट है ना, उसको रीजन बताना चाहिए।
अ, बिल्कुल, हम लोग भी इसी असमंजस की स्थिति में रहते हैं कि भाई अ, क्या बात की जाए और किस पर बात की जाए। और आपने कहा कि जी आर्मी चीफ से बात करनी चाहिए। अब देखिए इसमें एक बहुत बड़ा अ, बड़ी दिक्कत है इसमें। दिक्कत ये है कि हम दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है और अ, पाकिस्तान कहता है कि जी हम डेमोक्रेटिक हैं, लेकिन हम सब जानते हैं कि डेमोक्रेटिक नहीं है।
हम्म।
तो एक डेमोक्रेसी का एक तरह से फौजी शासन से बातचीत करना ये तो मुमकिन ही नहीं है। तो ये तो ऑप्शन गया कि India के जो पॉलिटिशियन है या India है वो पाकिस्तानी आर्मी से बात करेगा। अब ये पाकिस्तान को तय करना है कि बस कि हमारी जो सिविल गवर्नमेंट होगी वो बात करे। खैर ये तो होगी बात। ये जो बातचीत करने का न्योता शहबाज शरीफ साहब ने दिया, उसी के साथ साथ ये भी याद दिला दिया कि जी भूलिए मत, हमारे पास न्यूक्लियर पावर है, हम मतलब इकलौते वाहिद इस्लामिक कंट्री है जिनके पास न्यूक्लियर बॉम्ब है, न्यूक्लियर वॉरहेड है।
हम्म।
और ये भी उन्होंने कहा कि जी अगर कुछ हो जाता है तो जिंदा कौन रहेगा जी बताने के लिए। तो ये बताइए कि ये क्या बातचीत का तुक हुई कि भाई एक हाथ में न्यूक्लियर वॉर, एक हाथ में शांति की बातचीत।
देखिए I don't know मुझे यहाँ पे ये कहना चाहिए या नहीं, लेकिन हमारे यहाँ एक कहावत है, हमारे घर में खाली बर्तन होता है वो शोर बहुत मचाता है। तो वो हमारी हालत अब उस खाली बर्तन वाली हो गई कि हम शोर ज़्यादा मचाते हैं। और डेफिनेटली सबको मालूम है कि न्यूक्लियर वॉर जो है वो कोई ऑप्शन नहीं है, लेकिन मैंने ये बात किसी और कंट्री के लीडर से कभी नहीं सुनी जो पाकिस्तान में हर गवर्नमेंट हर कोई उठ के बताना शुरू हो जाता है कि जी आ, हमारे पास तो न्यूक्लियर एसेट्स हैं। तो इससे तो यही लगता है कि वो एक तरफ अमन की बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ खुद ही उस बात को काट रहे हैं ये कहकर कि जी हम न्यूक्लियर एसेट्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फिर आखिर ये चाहते क्या हैं? फिर ये या तो क्लियर हो ना, या तो ये वॉर डिक्लेयर कर दें कि बस ठीक है जंग है, बात चले, जंग से मेरा मतलब है कि बिल्कुल लड़ाई है, कोई बातचीत नहीं होगी, तो फिर हॉकी टीम किस लिए जाती है वहां पे, क्रिकेट टीम किस लिए आ जाती है आपके यहाँ? आप क्या मतलब आप स्पोर्ट्स को अलग रखते हैं क्योंकि उससे आप पैसा कमा रहे हैं तो आप स्पोर्ट्स में आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपको अपने आर्टिस्ट भेजने में कोई आ, कोई इशू नहीं है, आप आर्टिस्ट भी भेज देंगे। हाँ जर्नलिस्ट नहीं जा सकते, जर्नलिस्ट जो है वो गए तो जी बड़ी बड़ा गलत बात हो गई। तो आ, ये जो डबल पॉलिसी हमने हमेशा से हर कंट्री के साथ की है, चाहे वो अफगानिस्तान हो, चाहे वो ईरान हो, इवन चाइना हो या अमेरिका को भी आप जानते हैं, अफगानिस्तान वॉर के टाइम पे हमने उनके साथ भी डबल गेम खेला, वही गेम हम भारत के साथ कर रहे हैं। एक तरफ हम कहते हैं कि हमें बात करनी है, हम अमन चाहते हैं, हम कश्मीर इशू को सॉल्व करेंगे, दूसरी तरफ हम जो है वो साथ साथ ये भी बताते रहते हैं कि वो हमारे पास बम भी हैं, पाव पाव के भी हैं, किलो के भी हैं। तो ये चीजें जो है ये ये बताती है कि हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं वो कितने इमेच्योर हैं, मतलब बच्चों की तरह की हर, हरकत लगती है ना कि एक तरफ आप बात भी कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप जो ये भी धमकी दे रहे हैं कि मैं ये कर दूंगा। तो अब क्योंकि इस इस बात के करने से आपको क्या लग रहा है कि फिर भारत आ जाएगा बात करने के लिए कि हाँ जी बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि आप के पास न्यूक्लियर एसेट्स हैं तो चले बात कर लेते हैं। ये बात सिर्फ खराब करने की, बल्कि एक और यहाँ पे I don't know आपके यहाँ है कि नहीं, कि वो कहते हैं कि बकरी होती है ना वो दूध देती है साथ ही मेंगनियाँ डाल देती है, तो वो हमारे यहाँ बोला जाता है, कहते हैं उससे वो दूध किसी काबिल नहीं रहता। <laughs> सॉरी, लेकिन यहाँ पे ये मुहावरा बड़ा चलता है कि ये हिसाब है कि मतलब बात भी कर दो और बात को खराब भी कर दो, कि उसके बाद अगला कह के निकलो इधर से। तो वही काम शहबाज शरीफ साहब ने किया है। या जैसे हमारे यहाँ कहा जाता है ना कि जी हाँ जी हम भारत के साथ बात के लिए तैयार हैं, लेकिन कश्मीर के इशू सॉल्व होने के बाद, मतलब कि इसका मतलब है ना ही समझे। तो <laughs> जो हमारे कहते हैं चौधरी साहब फिर हम ना ही समझे, तो ये वो वाला काम करते हैं। तो इन्होंने सेम वही चीज की है, इन्होंने साथ ही आपको न्यूक्लियर एसेट्स का भी कह दिया है।
<clears throat> तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि अमेरिका की तरफ से कहा गया हो, दबाव बनाया गया हो कि नहीं जी आप थोड़ा माहौल ठीक करें और बातचीत करें। आज बयान भी आया वहां के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता का, जो मैथ्यू मिलर हैं, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि अब अब ये फंस गए कि भाई अमेरिका भी कह रहा है बातचीत करने को, तो चलो बातचीत करने की बात भी कह देते हैं, और पाकिस्तान नाराज ना हो जाए, पाकिस्तान की आर्मी नाराज ना हो जाए, पाकिस्तान के लोग नाराज ना हो जाए, तो इसलिए एटम बम वाली बात भी कह दो कि जी देखो दोनों बातें हो गई हमारी।
नहीं, पाकिस्तान की आर्मी नहीं हो सकता है, चाइना ने ये कहा हो कि इधर एटम बम का भी बोल देना साथ में, जब अमेरिका कह रहा है कि बातचीत करने के लिए, तो फिर हो सकता है आर्मी का कोई लेना देना ही ना हो। वो बेचारे तो वैसे ही बड़े मसरूफ रहते हैं, कभी मटर छील रहे हैं और कभी बिजनेसेस चला रहे हैं, तो उनको तो वैसे ही टाइम नहीं होगा। तो हो सकता है कि ये बात फिर चाइना की तरफ से की गई हो कि जी आप अमेरिका के दबाव में आके अगर आप कह ही रहे हैं कि हम बात करना चाहते हैं, तो साथ ये भी याद दिला देना, क्योंकि चाइना को भी ये बात पसंद नहीं आएगी, क्योंकि वो भी तो इस्तेमाल करता है ना पाकिस्तान को। जब कोई बात होती है, पिछले दिनों भी कुछ था एग्जैक्टली वो न्यूज मेरे माइंड से उड़ गई, लेकिन पाकिस्तान ने उस पर स्टेटमेंट दे दिया था, तो हम लोग कह रहे थे कि भाई इनका क्या लेना देना, ये तो मतलब चाइना और India के बीच की बात थी, तो ये बीच में वैसे ही कूद गए थे। तो ये जब चाइना से इतने पैसे ले लिए इन्होंने कि ये चाइना के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। अभी आपको मालूम होगा कि कई जगह पर कश्मीर साइड पे कि कहाँ पे वो कह रहे हैं कि बहुत तैयारी भी की जा रही है और इस किस्म के जैसे कोई जंग होने वाली है, इस तरह के भी मोर्चे वोर्चे बनाए जा रहे हैं। तो ये चीज हो सकता है कि चाइना के दबाव में कही हो, और जो दोस्ती की बात कह रही है वो जाहिर है अमेरिका, तो दोनों खुश हो गए।
तो कहीं ऐसा <laughs> तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि चाइना के दबाव में उन्होंने ये भी कह दें कि जी हम चाइना उधर से अटैक कर दे और हम भी अटैक कर दें और चलिए हम दोनों मिलकर साथ फिर लड़ते हैं फिर।
नहीं, ये तो नहीं हो सकता, लेकिन क्योंकि अभी अफोर्ड नहीं कर सकते, अभी हमारे पास पैसा नहीं है।
<clears throat>
जिस दिन हमारे पास पैसे आ गए, अभी जो पैसे हैं वो इतने कम है कि जिसमें जो है वो कंट्री को किसी तरीके से चला लें वही बड़ी बात है। वो जो बहुत ज्यादा पैसा आ रहा था ना पहले अमेरिका से अफगानिस्तान के टाइम पे या दूसरे वक्त पे, तो उस वक्त ऐसा था कि उस वक्त लड़ने वड़ने के लिए फालतू का पैसा था, इस वक्त नहीं है।
इस वक्त ये चाह रहे हैं कि एक तरफ बॉर्डर जो है वो अमन से रहे, मतलब इंडियन बॉर्डर को ये छेड़ना नहीं चाह रहे, क्योंकि अभी अफगानिस्तान बॉर्डर काफ़ी गर्म है, वहां से आप देख चुके हैं कि बाजौर में और कहाँ पे क्या कुछ हो रहा है, तो वहाँ काफ़ी टेंशन है। तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा कुछ चाहेंगे।
चलिए देखते हैं अब क्या बातचीत होती है, नहीं होती है, ये तो अब आगे पता चलेगा धीरे-धीरे जब बैकडोर डिप्लोमेसी होगी या फ्रंट डोर डिप्लोमेसी होगी तो उसमें सब चीजें क्लियर होगी। लेकिन फिलहाल तो यह है कि जी उन्होंने कह दिया है बातचीत का और हमने भी सुन लिया है, सुन के ठीक है भाई अच्छा कहा होगा यार, ठीक है। तो अभी इस तरह से कोई रिएक्शन आया नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया आरज़ू जी आपका आने के लिए।
बहुत शुक्रिया कि आपने इनवाइट किया, लेकिन जाते जाते मैं ज़रूर कहूँ कि जो गवर्नमेंट रही चार दिन की गई है उसके ऊपर आपने क्या रिएक्शन आपकी गवर्नमेंट की तरफ से आ सकता है? जाहिर है वो कहेंगे कोई दूसरे आएंगे तो फिर देखते हैं नई कहानी क्या होती है। Thank you.
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, thank you.
Thank you so much.